हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे इंजेक्शन के बारे में जो कि डिलीवरी के समय यूज़ किए जाते हैं। यानी कि जब महिला को दर्द होता है उस टाइम कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है या फिर डिलीवरी के बाद कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है। तो दोस्तों, अगर आप मेडिकल फील्ड से जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको ऐसी ही मेडिसिन से रिलेटेड सभी जानकारी मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, पहला इंजेक्शन है ऑक्सीटोसिन, जो कि बहुत ही कॉमन है और सभी जानते होंगे। दोस्तों, इसके यूजेस की बात करें तो यह जब इस्तेमाल किया जाता है जब महिला को टाइम पूरा हो जाता है और फिर भी दर्द नहीं होते तो यह दर्द को बढ़ाता है, यानी कि यूट्रस की मसल के कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ा देता है, जिससे कि दर्द होने शुरू हो जाते हैं। और दोस्तों, यह ब्लीडिंग को भी रोकने में हेल्प करता है और साथ ही मिल्क प्रोडक्शन को बढ़ा देता है, जिससे कि कुछ डॉक्टर इसको डिलीवरी के बाद भी यूज़ करते हैं, जिससे कि मिल्क प्रोडक्शन बढ़ जाए। और साथ ही इसको आईवी या फिर इंट्रामस्कुलर दोनों तरह दे सकते हैं। तो दोस्तों, नेक्स्ट इंजेक्शन है मिथाइल एर्गोमेट्राइन, जो कि ऑक्सीटोसिन की तरह ही वर्क करता है। दोस्तों, जब महिला को दर्द होने शुरू हो जाते हैं लेकिन महिला ताकत नहीं लगा पाती या फिर कोऑपरेट नहीं कर पाती तो तब यह इंजेक्शन लगाया जा सकता है। और दोस्तों, यह I am, I V या फिर सबक्यूटेनियस लगाया जा सकता है। दोस्तों, नेक्स्ट इंजेक्शन है valethamate bromide. इस इंजेक्शन का यूज़ तब किया जाता है जब सर्विक्स का मुंह नहीं खुला होता, तो यह सर्विक्स को डायलेट करता है, जिससे कि बच्चा आसानी से बाहर आ जाए। दोस्तों, यह इंजेक्शन तब लगाया जाता है जब पेशेंट चाहता है कि ऑपरेशन ना हो, हमारी नॉर्मल डिलीवरी की जाए, तो तब इस इंजेक्शन का यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों, यह इंजेक्शन कई जगह पर काम नहीं करता, जैसे कि बच्चा उल्टा हो या फिर हड्डियों में फंसा हो तो तब यह इंजेक्शन काम नहीं करता, क्योंकि यह सर्विक्स को बढ़ाता है ना कि हड्डियों को। तो चलिए दोस्तों, नेक्स्ट बात कर लेते हैं रिटोड्राइन हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन की, जो कि प्रीटर्म प्रीटर्म डिलीवरी में यूज़ किया जाता है। यानी कि दोस्तों, समय से पहले ही महिला को दर्द होने शुरू हो जाते हैं और उनका सर्विक्स का मुंह भी नहीं खुला होता, तो तब दोस्तों इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे कि दर्द बंद हो जाए और यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन को भी कम कर देता है। यह ritodrine hydrochloride ten M G hundred M L की एन एस या फिर डी एन एस में डालकर दिया जाता है, जो कि बहुत ही स्लोली दिया जाता है। और दोस्तों, इसकी टैबलेट भी आती है जो कि हर दो घंटे बाद दी जाती है जब तक दर्द बंद ना हो जाए। और साथ ही यह हार्ट बीट को भी मेंटेन रखता है। और फ्रेंड्स, इन सभी इंजेक्शन के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे कि हार्ट हार्ट बीट को बढ़ा देता है और हाथ पैरों में ऐंठन आ जाती है। तो इन सभी इंजेक्शन को डॉक्टर की देखरेख में ही लगाया जाता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे कि दोस्तों आपको ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहे। Thank you so much watching for my video.